नमस्ते दोस्तों, Anamika's Food Journey में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सबका पसंदीदा Malai kofta. सबसे पहले हम कोफ्ते बनाएंगे और कोफ्ते के लिए लेंगे 125 ग्राम उबाल के कसा हुआ आलू, 75 ग्राम कसा हुआ Paneer, 4 से 5 कटे हुए बादाम, 4 से 5 कटे हुए काजू, चाहे तो थोड़ी किशमिश भी डाल सकते हैं, एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर, ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, थोड़ी सी बारीक कटी हुई या पिसी हुई हरी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई चम्मच Garam masala, एक बड़ा चम्मच Besan, एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर या जिसे Cornstarch भी हम कहते हैं। अगर आपको Besan नहीं इस्तेमाल करना है तो आप एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर डाल सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिला के एक सॉफ्ट डो जैसा बना लेंगे। इसके 12 से 14 एक समान गोले बना लेंगे। हथेलियों को थोड़ा सा तेल लगा के इसे हम गोल या ओवल शेप में रोल कर लेंगे। कोफ्ते या कबाब बनाते वक्त हमेशा एक छोटा सा गोला पहले बनाकर गरम तेल में ट्राई कर ले। अब हम गरम तेल में ये छोटा वाला kofta ट्राई करेंगे। ये ठीक लग रहा है। अगर ये फटता है तो इसका मतलब है इसमें और बाइंडिंग की ज़रूरत है, तो हमें उसमें और Cornstarch या Besan ऐड करने की ज़रूरत है। अब हम धीरे-धीरे और कोफ्ते गरम तेल में डालेंगे और इसे मध्यम से तेज़ आंच पे तलेंगे। इन्हें बीच-बीच में घुमा लेंगे ताकि ये एक समान तले जाए। ये सुनहरे और क्रिस्पी होने पे हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह हम सारे कोफ्ते तल लेंगे। हमारे सारे कोफ्ते तल चुके हैं। अब हम प्योरी बनाएंगे और प्योरी के लिए एक चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम होने पे हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच कटा हुआ लहसुन, एक चम्मच कटा हुआ अदरक, 3 से 4 हरी मिर्च, आप तीखेपन के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, 75 ग्राम कटा हुआ प्याज और इसे हम पारदर्शी होने तक भून लेंगे। मैं इसमें पत्ता गोभी डालने वाली हूँ न्यूट्रिएंट्स ऐड करने के लिए। तो अगर आपको पत्ता गोभी का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप एक्स्ट्रा प्याज डाल सकते हैं। अब हमने डाली इसमें 50 ग्राम पत्ता गोभी कटी हुई।
250 ग्राम कटा हुआ Tomato, थोड़ा सा हरा धनिया, एक चम्मच Kasuri methi, 10 से 12 काजू। अब इसे हम मिलाकर इसमें एक चौथाई कटोरी पानी डालेंगे और इसे ढक्कन लगाकर धीमी से मध्यम आंच पर सात से आठ मिनट पका लेंगे। हमारी सब्जियां और काजू गल चुके हैं। इन्हें अब हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर मिक्सर के जार में लेंगे। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कटोरी दही, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच Garam masala, एक चम्मच शहद या आधा चम्मच चीनी, अगर चाहो तो स्किप कर सकते हो। और इसे अब हम पीस लेंगे। gravy के लिए एक चम्मच घी गरम करेंगे। घी गरम होने पे इसमें हम डालेंगे प्योरी। कंसिस्टेंसी के हिसाब से दूध डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच Butter या मलाई डाल सकते हो, ना चाहो तो स्किप कर सकते हो। इसे मिला लीजिए और ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट धीमी आंच पर पकाएं। हमारी क्रीमी gravy तैयार है। और अब इस गरम gravy में हम कोफ्ते डालकर सर्व करेंगे। होपफुली आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। धन्यवाद।